Welcome back friend, UBK INFOTECH में आपका स्वागत है। और JavaScript का जो सीरीज हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं उसमें आज हम लोग Ternary operator के बारे में डिटेल्स में देखने वाले हैं। और इसका जो मोस्टली हम लोग का हम लोग को Ternary operator यूज करना चाहिए, if else condition का भी यूज करेंगे और स्विच स्टेटमेंट हम लोग को कब यूज करना चाहिए, इसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको डिटेल्स में इसमें बताने वाला हूँ। और प्रीवियस वीडियो में मैंने स्विच केस के बारे में, स्विच स्टेटमेंट, उसको भी स्विच स्टेटमेंट भी बोलते हैं, उसके बारे में मैंने आपको डिटेल्स में बताया था। आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो ज़रूर जाके देख ले। और चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और JavaScript का जो सीरीज हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं उसमें अभी तक हम लोगों ने टोटल 17 जो चैप्टर है वो कंप्लीट कर लिया है। आपको ये जो PDF दिख रहा है उसमें हम लोग इंट्रोडक्शन, ये सारा जो चैप्टर है ये कंप्लीट हो चुका है। आपने प्ले लिस्ट को एक्सेस नहीं किया है तो ज़रूर एक्सेस कर ले। और चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.
आ चुके हैं हम लोग वी एस कोड में और अभी हम लोग देखेंगे Ternary operator. तो इसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ कि मैं एक कांस्टेंट ले रहा हूँ और इसमें मैं एक एज ले रहा हूँ, एज डिफाइन कर रहा हूँ और मैं इसमें टाइप कर रहा हूँ 18, एज का जो वैल्यू है वो मैं 18 ले रहा हूँ। और करने के बाद हम लोग एक कंडीशन लगाना चाहते हैं कि if you are 18 plus then you can drive a car और you are not eligible, या इस टाइप का हम लोग एरर मैसेज कुछ शो कराना चाहते हैं। ठीक है, तो मैं क्या कर रहा हूँ कि पहले जो हम लोग यदि if else condition इसको यूज करेंगे तो हम लोग को क्या करना पड़ेगा और हम लोग Ternary operator कैसे यूज करते हैं उसको भी मैंने, मैं आपको दिखा रहा हूँ। और मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं एक if condition लगा रहा हूँ और मैं क्या कर रहा हूँ, if age is greater, greater than equal to 18 then, uh, console dot log, और इसमें मैं टाइप कर रहा हूँ yes you can drive a car। ठीक है, और मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ तो देखिए ये जो कंडीशन है if else if जो है एटीन प्लस एटीन है और मैंने कंडीशन लगाया है कि 18, आ, ग्रेटर देन आपका एज जो है 18 से ग्रेटर देन 18 और 18 का इक्वल टू होगा तभी आप जो है ना कार ड्राइव कर सकते हैं, नहीं तो नहीं कर सकते। एल्स में हम लोग कुछ एरर मैसेज दिखाएंगे और यहाँ पर और मैं क्यों नो ओहो कुछ भी ऐसा एरर मैसेज दिखा रहे, ये मैटर नहीं करता है, ड्राइव कार, ठीक है। और मैं दे रहा हूँ इसको, मैं यदि कंडीशन चेक करता हूँ बेसिकली ये आपको पता ही होगा, और मैं एज को यदि 17 कर रहा हूँ तो आप देखेंगे कि ये एरर, ये जो मैसेज है एल्स कंडीशन में जा रहा है, मैसेज जो है वो शो कर रहा है। ओके, बट देखिए आप यदि एक छोटा सा कंडीशन के लिए मैं, मैं जस्ट यहाँ पर देखेंगे कि आप एज के लिए कंडीशन है और चेक आप कर रहे हैं तो आपको इतना लाइन ऑफ कोड जो है आपको लिखना पड़ रहा है एक सिंपल सा कंडीशन चेक करने के लिए। ओके, तो यहाँ पर आता है Ternary operator. टर्नरी का ऑपरेटर यदि मैं आप यदि यूज करते तो क्या होगा कि इतना जो लाइन्स ऑफ कोड है इसको आप पूजा इतना सिंपली आप उसको इग्नोर मतलब स्किप कर सकते विदाउट लेस कोडिंग के साथ, इसको आप किस तरह से Ternary operator के साथ भी इसको कर सकते। तो चलिए फिर मैं कंडीशन यहाँ पर Ternary operator से सेम चीज़ को करते हैं। तो मैं क्या कर रहा हूँ, आप डायरेक्ट इस तरह से कर सकते हैं, एज जो है ग्रेटर देन इक्वल टू 18 जो है, सॉरी मैं यहाँ पर गलत कर रहा हूँ है, तो मुझे कंसोल में क्या दिखाना है, यस, और एल्स कंडीशन में मुझे क्या करना है, और मैं यहाँ पर भी एल्स कर सकता हूँ, और एल्स कंडीशन में मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर जो है सेकंड जो कंडीशन है वहाँ पर मैं सेव कर सकता हूँ कर सकता हूँ, ठीक है। तो देखिए आप यदि कंपेयर करें Ternary operator से, तो Ternary operator से यदि मैं कंपेयर कर रहा हूँ तो आप इफ एल्स कंडीशन यूज करते हैं तो आपको इतना लाइन ऑफ कोड लिख रहा है। यही सिमिलर जो टास्क है, मैं इतना बहुत ही रीडेबल कोड एंड बहुत ही आ, कम कोडिंग के साथ मैं इसको कर पा रहा हूँ। और मैं यदि रिफ्रेश करता हूँ तो दोनों में एग्जैक्ट 100% जो मैसेज है वो आ रहा है। मैं इसको एज को यदि सिर्फ 18 कर रहा हूँ या 20 कर रहा हूँ तो आप देखेंगे कि ये है ना, आप सेम एग्जैक्ट 100% सिमिलर तरीका से काम कर रहा है। बट ये जो कोड है थोड़ा सा प्रोफेशनल लग रहा है लुकिंग में। बट मैं आपको बता दूं कि जो टर्नरी जो ऑपरेटर है ये अल्टरनेट और रिप्लेसमेंट नहीं है इफ एल्स कंडीशन का, क्योंकि देखिए Ternary operator हम लोग को तभी यूज करना है जब बहुत ही सिंपल कंडीशंस चेक करना है, बहुत ही माइनर छोटा सा कंडीशन चेक करना है। बट एक ब्लॉक ऑफ कोड है जो एग्जीक्यूट होगा इफ एल्स कंडीशन के बाद, तो आपको हमेशा इफ एल्स कंडीशन ही यूज करना है, ठीक है। तो अभी हम लोग थोड़ा सा देखते हैं कि डिटेल्स में Ternary operators हम लोग कैसे लगा रहे हैं। देखिए जो भी आपको एग्जीक्यूट करना है, ठीक है, तो वहाँ यहाँ पर आप कंडीशन चेक करेंगे, मतलब Ternary operator में दो सिंटेक्स आप यहाँ पर देख रहे होंगे, ठीक है। फर्स्ट जो है मैंने यहाँ पर क्या किया है कि यदि मैं एक वेरिएबल ले रहा हूँ एज, ओके एज, यार यहाँ पर क्वेश्चन मार्क कर रहे हैं। क्वेश्चन मार्क करने के बाद क्या है कि एज यदि ये जो कंडीशन यदि सेटिस्फाई करेगा, मतलब ये जो कंडीशन जो है वो सही सही से एग्जीक्यूट कर रहा है, मतलब सेटिस्फाई करता है, तो जो है ना ये क्वेश्चन मार्क के का बाद जो आप आ, जो कोड लिखते हैं, जो भी रिटर्न कराना चाहते हैं वो ना एग्जीक्यूट करेगा। और ये आप समझ सकते हैं, ये इसके बाद जो सेकंड जो स्टेप है एल्स कंडीशन आपको उसको बोल सकते हैं, बट ये कोलोन के बाद, ठीक है, कोलोन के बाद यदि आप लिखते हैं तो ये कंडीशन जो फर्स्ट वाला जो सेटिस्फाई यदि नहीं करता है तो सेकंड वाला कंडीशन में आपका आता है, ठीक है। तो इस तरीक़ा से होता है बेसिकली एज। एंड मैं यहाँ पर कुछ यदि मैसेज लिख रहा हूँ and console dot log and और एल्स कंडीशन में ये जो आप जो भी एग्जीक्यूट आप करना चाहते हैं, ये दो चीज़ें जो है ना इस तरीक़ा से Ternary operator को डिफाइन करते हैं। और अभी थोड़ा सा और डिटेल्स में देखते हैं कि Ternary operator का और भी क्या बेनिफिट्स हैं। तो मैं क्या कर रहा हूँ कि आपको मैं टर्न जो टेम्पलेट लिटरल का जो वीडियो था उसमें मैंने बताया था कि जब भी हम लोग टर्न टेम्पलेट लिटरल का काम करेंगे उसमें क्या है, एक्सप्रेशन एक्सप्रेशन जो है वो टेम्पलेट लिटरल जो है वो एक्सेप्ट करता है, बट स्टेटमेंट जो है ना वो रिटर्न एक्सेप्ट नहीं करता है, ठीक है। फिर से मैं आपको एक बार कंसोल करके दिखाता हूँ, कंसोल डॉट लॉग कर रहा हूँ और मैं यहाँ पर ना एक मैसेज शो कराना चाहता हूँ, बड़ा सा कुछ मैसेज है तो, और मैं क्या कर रहा हूँ बैक टेक यूज कर रहा हूँ। और यहाँ पर हम लोग टेम्पलेट लिटरल जो है यहाँ पर हम लोग Ternary operator के साथ कैसे यूज करेंगे ये भी आप देख सकते हैं। तो मैं क्या कर रहा हूँ और इसमें मैं लिख रहा हूँ hey I am I am Uttam and I want to apply for driving license DL। Okay, driving licence के लिए मैं अप्लाई करना चाहता हूँ। और तब मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, एक कंडीशन चेक कर कर रहा हूँ, ठीक है। और मैं इसको एक फर्स्ट क्या कर रहा हूँ, रिफ्रेश कर रहा हूँ, तो ये यस यहाँ पर है I am Uttam I want to apply for DL। और यहाँ पर ना मैं ये कंडीशन को ऐड करना चाहता हूँ। मैं कैसा करना चाहता हूँ, यदि यूज़र ने का जो एज है ना 18 प्लस है तो यहाँ पर उसको शो करना चाहिए। तो कंट्रोल भी कर रहा हूँ और मैं रिफ्रेश करता हूँ। ओके, तो आप देखेंगे ना एज इट इज़ जो है ये काम कर नहीं कर रहा है और इफ एल्स कंडीशन यहाँ पर बेसिकली काम नहीं कर रहा है। ओके, और मैं यदि कंट्रोल जेड करता हूँ और मैं यदि ना, सॉरी मैंने यहाँ पर एक मिस्टेक किया है और मैं यहाँ पर कंट्रोल भी करने ट्राई करता हूँ और यहाँ पर आप देखेंगे तो इफ़ अनएक्सेप्टेड टोकन जो है एरर मैसेज जो है वो आ रहा है, क्योंकि ये देखिए स्टेटमेंट जो है मैंने बताया था स्टेटमेंट टेम्पलेट रिटर्न में कि यहाँ पर हम लोग स्टेटमेंट पास नहीं कर सकते, इसमें हम लोग एक्सप्रेशन जो है जो वैल्यू रिटर्न करता है उसको हम लोग को पास कर सकते हैं। ठीक है, एक्सप्रेशन क्या है, always return a value, value जो है ना हमेशा रिटर्न देगा। तो हम लोग यहाँ पर ना if else condition नहीं लगा सकते, बट यहाँ पर हम लोग जो है ना यूज कर सकते हैं Ternary operator का। तो मैं सिमिलरली इसको क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं आ, इस कोड को कॉपी कर लेता हूँ और कंसोल नहीं करेंगे सॉरी, बट ये एग्जीक्यूट करेगा। तो मैं क्या कर रहा हूँ, कंसोल डॉट लॉग तो किया हुआ ही है, तो मैं इसको क्या कर रहा हूँ, दो ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट जो है उसको मैं पास कर रहा हूँ यहाँ पर और इसको मैं रिमूव कर रहा हूँ। ओके, तो मैं इसको यदि रिफ्रेश करता हूँ तो आप देखेंगे एंड यहाँ पर ना मैं एक फुल स्टॉप दे रहा हूँ और रिफ्रेश एक बार करते तो यस देखिए आप जो एरर मैसेज जो शो है कर रहा है यहाँ पर Ternary operator आप देखेंगे कि yes you can drive a car जो ऑप्शन है यहाँ पर शो कर रहा है। मतलब टेम्पलेट रिटर्न में भी इसका बेनिफिट है Ternary operator का कि यदि आप यूज करते तो आप टेम्पलेट रिटर्न में भी Ternary operator यूज कर सकते हैं, बस if else condition आप इसमें यूज नहीं कर सकते। और मैं यदि इसको 17 कर रहा हूँ और मैं रिफ्रेश यदि करता हूँ पेज को तो आप देखेंगे कि yes I want to apply for और एंड एरर मैसेज जो है ओहो you can not apply drive a car. ठीक है, तो ये एरर मैसेज जो है इसके साथ शो कर रहा है। तो इसका बेनिफिट ये भी है, यहाँ पर भी आप टेम्पलेट एडिटर का यूज, टेम्पलेट एडिटर में Ternary operator का भी आप यूज कर सकते हैं, बट if else condition का यूज आप लोग नहीं कर सकते। तो ये एक छोटा सा वीडियो था आपको Ternary operator के बारे में, डिटेल्स में हम लोग और भी पढ़ने वाले हैं, इसके, इसका यूजेज हम लोग और भी करेंगे इन फ्यूचर में, इस वीडियो का में, इस सीरीज़ में आप और भी हम लोग यूज करेंगे। तो सीरीज़ में बने रहिए। अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर ले, लाइक करके मोटिवेट करना ना भूले। And thank you for watching, keep learning, keep growing.